हेलो दोस्तों, techno vikrnat में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर इस वीडियो में मैं आपको Realme X2 के Realme UI 2.0 के फर्स्ट ओपन बीटा अपडेट के चेंज लॉग के बारे में बताऊंगा और ये अपडेट आपके मोबाइल में कब तक देखने को मिलेगा और क्या है इसका अपडेट लॉग, सभी कुछ बताने वाला हूं दोस्तों। पूरा वीडियो देखिएगा, लेकिन उससे पहले पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए ताकि हमारे वीडियो के सब नोटिफिकेशन मिल जाए जैसे ही हम एक न्यू वीडियो अपलोड करते हैं। अब यहाँ पर Realme वालों ने कुछ दिन पहले 26 तारीख को Realme X2 के लिए Realme UI 2.0 का ओपन बीटा अपडेट जो है रोल आउट किया था और उसी के साथ में जो अर्ली एक्सेस यूजर थे उन यूजर को भी बीटा अपडेट जो है मिला है। तो उन्हीं सब के बारे में बताऊंगा, वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों। यहाँ पर देखेंगे Realme X2 का मॉडल नंबर RMX1992 है और इस नए अपडेट का जो वर्जन है F.18 है और ये बीटा अपडेट है दोस्तों। और इस अपडेट का जो साइज है चार सौ सतासी एम बी का है। यहाँ पर दोस्तों जिन्होंने अर्ली एक्सेस अपडेट कर लिए हैं उन यूजर को चार सौ सतासी एम बी का ये अपडेट मिल रहा है और जिन्होंने फर्स्ट Realme UI 2.0 update कर रहे हैं एंड्रॉयड 10 यूजर, उन यूजर को 3.22 GB का देखने को मिल रहा है ये अपडेट। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जिन्होंने अभी फर्स्ट अपडेट किए हैं उन यूजर को full update log change log देखने को मिलेगा और जो यूजर अर्ली एक्सेस अपडेट किए थे उन यूजर को जो बीटा अपडेट मिलेगा उसमें छोटा मोटा बग फिक्स अपडेट जो है देखने को मिलेगा, तो उसी के बारे में बताऊंगा। तो यह था दोस्तों Realme X2 का बेसिक सॉफ्टवेयर इंटरफेस। और अब बात करते हैं इसके अपडेट लॉग की। तो यहाँ पर देखेंगे अपडेट लॉग में सबसे पहले चेंज की बात करें तो सिस्टम के अंदर यहाँ पर सिस्टम परफॉर्मेंस को ऑप्टिमाइज किया है और साथ में सिस्टम स्टेबिलिटी को इम्प्रूव किया है, जिससे कि और भी बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है इस अपडेट के बाद। इसके अलावा बात करें अगले चेंज की तो सेटिंग के अंदर यहाँ पर लाइट सेंसिंग ब्राइटनेस का प्रॉब्लम होता था। अगर आप ब्राइटनेस लेवल को ऑटो में रखते हैं तो उस टाइम पर इन्वायरमेंट के हिसाब से ब्राइट से डार्क में और डार्क से ब्राइट में इन्वायरमेंट के हिसाब से उसका इंटरफेस जो है ठीक से वर्क नहीं कर पा रहा था, तो उस प्रॉब्लम को यहाँ पर ऑप्टिमाइज करके अच्छा कर दिया है, जिससे कि बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिल रहा है ब्राइटनेस लॉजिक में। इसके अलावा बात करें अगले चेंज की तो यहाँ पर फंक्शन फेलियर इशू देखने को मिलता था सोगो इनपुट मेथड के अंदर, तो उस प्रॉब्लम को यहाँ पर फिक्स कर दिया है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर एम्प्टी इंफॉर्मेशन इशूज होता था। अगर आप ब्राइट से डार्क, डार्क से ब्राइट मोड को मैनुअल में कॉन्फ़िगर करते हैं, सेट करते हैं उसके इंटरफेस को, तो वहां पर एम्प्टी इंफॉर्मेशन इशू होता था, तो उस प्रॉब्लम को यहाँ पर फिक्स कर दिया है।
इसके अलावा बात करें अगले चेंज की तो यहाँ पर डेटा स्पीड लिमिट में टोस्ट इशू होता था। अगर आप डेटा सिम को स्विच करते हैं एरोप्लेन मोड से तो उस टाइम पर प्रॉब्लम होता था, तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के थ्रू फिक्स कर दिया है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर मेल के टाइम पर ब्राइट से डार्क, डार्क से ब्राइट में मैनुअली उसको स्विच करते हैं तो उस टाइम पर भी एम्प्टी इंफॉर्मेशन इशू होता था, तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के थ्रू फिक्स कर दिया है। इसके अलावा बात करें अगले चेंज की तो नेटवर्क के अंदर डिस्कनेक्टेड इशू होता था, तो उस प्रॉब्लम को भी यहाँ पर फिक्स कर दिया है। साथ ही दोस्तों नेटवर्क डिस्कनेक्शन के साथ साथ नेटवर्क डिस्प्ले एरर होता था, तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के थ्रू फिक्स कर दिया है। तो ये था दोस्तों Realme X2 का full update log change log. दोस्तों ये अपडेट आपको मिला है कि नहीं मिला है मुझे कमेंट करके जरूर बताना, और अगर नहीं मिला होगा तो वन वीक वेट कर लीजिए, वन वीक के अंदर डेफिनेटली ये अपडेट जो है आपको मिल जाएगा। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।